पूरा भारत का ये वेकंसी है नेहिरू युवा केंदर जो है संगठन यहां से आपका एक वेकंसी निकल करा रहा है वोलेंटियर का वेकंसी जो प्रतेक दो साल में निकल करा आता है ठीक है यहां पे येर क्या है 2023 से पजीस तक आपका जोइनिंग यहां पे आपका सेलेक्शन हो जाने की इस्तिति में है आपको नोकरी करनी पड़ेगी 23 फरवरी से स्टार्ट है 9 मार्च आपका लास्स टेट है मातर 15 दिन का टाइम यहां पे दिया जाता है तो यहां वोलेंटियर का जो है पद आपको मिलेगा सेलेरी आपका 5000 रुक्या मिलना है पर मंत ठीके इसमें सेलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है तो इंटर्व्यू के दवारा सेलेक्शन लिया जाता है डॉकुमेंट आपको जो जैन्मीन यहां पे चाहिए 10 पास होना चाहिए तो पूरे जहारखंड मे जागरू करना चाहते हैं किसी भी समस्या को लेके तो इस जौब से जूड़ जाईए और सासात में त्यारी भी जो करते हैं वो त्यारी को अच्छा जो है वो परियास कर सकते हैं क्योंकि आर्थिक मदद भी यहां से आपको मिलेगा 5000 रुपय सेलेरी आपको दिया जाता है तो देखिए यहां पर कैसे भरना है वो आपको थोड़ा में बता देता हो तो सबसे पहले आपको करना क्या है यहां देखिए nyks.nic.in यहां पर जाना है आपको data off था मेरा इसलिए on कर रहा था nyks.nic.in को सर्च करना है आपको google में या जाके chrome में ठीक है उसके पाद आपको करना क्या है यहां पर आप देख रहे होंगे नीचे apply for apply for nyks यहां पर जाके आपको click कर देना है यह देखिए मैंने कर दिया यहा condition दिया हुआ है जो मैंने आपको बता दिया वही बताएगा आपको eligibility condition दिया हुआ है eligibility आपकी क्या होना चाहिए और fill form जो है online तो यहां पर आपको click कर देना है इसके बाद देखिए आपका state पूछा state में जारकन से हो इसलिए में जारकन डाल दे रहा हूं ठीक है आप जो भ मांग रहा है ने मेंट्रेस मांग रहा है जो आपका local blog होगा वहां से आपको apply करना पड़ेगा आप जो जिस भी ब्लोग से ब्लोंग करते हैं वहां से आपको apply करने के लिए आपका ब्लोग का भी नाम सो करेगा तो यहां voter ID नेम देखिए यहां पर सब्स दिया हुआ हुआ इस सब detail आपको भरना है high qualification डालना है role number 10 में कितना था year of passing board university other qualification volunteer working knowledge है आपको डालना है computer डालना है language knowledge आपको कौन-कौन से language आता है present address आपको डालना है उसके बाद permanent address डालना है mobile phone email have you ever participated in the following program तो यहां पर no कर देना है अगर आप नहीं डाले हैं तो यहां पर देखिए अगर आप participate हुए हैं तो अब yes कर सकते हैं वहां पर आपको फैदा मिलता है are you active member of a village level देखिए सबसे मैं यही है आपको village level पर काम करना पड़ेगा यह मैंने आपको पहले बोल दिया हूं ठीक है name address पूर एदम clear डालना है document upload इसके यहां पर आप जाके submit कर दीजेगा ठीक है चल जाना आपका काम हो जाएगा ठीक है जो 10 का मार्क सिट होता है उसका जो हाई हाई को सब्सक्राइब करके बलाया जाएगा तो वहां पर लेके जाना है इसके लिए notice निकलता है कि इस डेट को यहां पर इंटर्वी किया जाएगा वह भी मैं आपको इस चैनल के मादिए स पूशना है मिलते हैं आप सब्सक्राइब के साथ आप सब्सक्राइब का सुक्रिया धन्यवाब